नमस्कार साथियों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपनी विसेश कलास में वैसे यह विसेश कलास है मिस्टर पावन पाल जी की उन्होंने यह कलास को जॉइन किया है तो उनके लिए विसेश रूप से कलास होती है आज इस कलास में हम देखेंगे कि यह मुद्रूर और से निम उप्तार पर आपकर पर कर सकते हएं यह मत सोचछे गए कि अगर आपको मिलेघी मिलेगी रिगुलार उसी को मिलेगे ना segunda ना पर बहुत इंडियन का मतलब होता जो हम लोग घरेलू भासा में अपने भारत में बात करते हैं, इंटेर्णेशनल मतलब जो सभी देश में यूज होते हैं, जैसे चाइना हो गया, अमिर्का हो गया, आपने सुना होगा कि डोनाल्ड ट्रम्प, सुना होगा नाम ना, और बराक अबामा क सुना होगा, है ना, टिम कुप के बारे में सुना होगा, बहुत ऐसे नाम है, जो भारती नाम है, कुछ सारे हैं, बहुत सारे, उनमें ये आपने सुना होगा कि वो मिलियन में कमाई होती उनकी, इनकी कमपनी का मिलियन जो है, टरन ओबर हो रहा है, बिलियन हो रहा है, है न अपने हां इंडिया का आपने सुना होगा जियो का है न रिलायंस एरेटल और गज़रा की लाखो में करोणों में घांटे में जा रही μεिंलियन घांटे में जारही ई जबकी मिलियन बहुत बड़ा नहीं होता है 10 Larias का 1 मिलियन होता है लेकिन ये हमारे आने यूच किया जाता है ये मिलियन बिलियन इंटरनेशनल नंबर सिस्टम है ये हर जगह यूच किया जाता है मतलब दूसरे देशों में अपने हां का में यूच किया जाता है और आपका स्कूल का नाम रोहन है बहुत से ऐसे होते हैं, इस्टूडेंट उनका घर का नाम दूसरा होता है ममी पापा प्यार से चोटू मोटू रख देते हैं कुछ भी और स्कूल में कुछ और रहता है लेकिन नाम तो आप ही का रहता है, अलाग अलाग तो नहीं होता, वैसे यह भी होता है, यहाँ पर देखना इन दोनों में क्या अंतर होता, थोड़ा बहुत अंतर होता है, पढ़ने में और समझने में बाकि वह होता है, जैसे अगर हमें इंडियन नंबर सिस्टम में लिखना है चारसो बारा तो यह चारसो बारा ऐसे होगा इंटर्णेशनल में लिखोगे इसमें भी 412 इसमें कोई अंतर नहीं होगा अगर हमें लिखना है 5128 तो इंडियन और इंटरनेशनल दोनों में आप ऐसे लिखोगे पांच यह 5128 क्या लिखोगे 5128 चेंजिंग यहां पर नजर आती है जब लाखों में पहुंचते हैं तब ठीक न अगर हमें लिखना है 69218 तो इसमें भी आप ऐसे लिखोगे 69218 लेकिन और भी समझना अभी अगर आपको और बड़े ले चले आगे जैसे आठ लाख 18339 तो इधर देखो कुछ बदल जाएगा वो क्या बदल जाएगा आप इसको ऐसे लिखे ओना आठ लाख 18339 इसको आप ऐसे लिखोगे ऐसे और ये ऐसे लिखोगे क्यों ये तीन तीन अंक अलग अलग हो जाएगे इसमें देखो तीन जोड़ा बना था एक अंका दो अंका तीन अंका उसमें तीन नहीं बनेगा अभी देखो मतलब समझना इसको पढ़ेंगे 100000 101008 कि क्या पढ़ेंगे एट हंडेड थिन थौझन क्या बोलह English 818000 मतलब 8 Waterhouse has error the 231 लेकिन इसको अशे नहीं पढ़ेंगे हीमदीमे इसको पढ़ेंगे 818,000 329 तो ये थोड़ा सांतर यहां से आप समझ गया होगे पूरा भी समझ लो विस्तार से देखो पूरा विस्तार से समझना उसके लिए पूरा देखना आगे कलास को दखें इसको आगे समझना आगे कैसे समझेंगे इसको मिटाते हैं पहले फिर हम बनाएंगे उसको समझना ये इंडियन और इंटरनेशनल में अंतर आपने कुछ थोड़ा बहुत समझ लिया होगा देखिक जर 넣 ऊंचता है शंक्याना च्शे अंंग में तब दोनों में अंतर जनाई पढ़ा है 5 अंक जब तक रहता है तब तक दोनों में कामा भी वैसे लगते हैं और सब कुछ वैसे होता है देखो जैसे अगर मैंने नंबर लिख दिये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो दस तो रहने तो लिखने को नहीं अच्छा नहीं है, नो तक ही लिखो ठीक, चलो बस इससे बड़ा नहीं समझना, आपको बाद में और समझो कि आगे कलास में देखो इसको दोनों सिस्टम में समझना, इसको हम अपने यहां क्या बोलेंगे इंडियन में बोलेंगे काई, समझ लो इसको बोलेंगे दहाई, इसको बोलेंगे साइंकडा यहां तक हुआ है, यहां दे ना, साइंकडा इसको बोलेंगे हजार, ठीक इसको बोलेंगे 10,000 ऐसे तो गिनते हैं न इकाई दाई सेकड़ा हजार दफ हजार पूरा देखना दफ हजार उसके बाद क्या ये लाक ठीक फिर ये दफ लाक फिर इसको क्या बोलेंगे दफ लाक के बाद करोण और फिर ये हो जाता है 10 करोण बहुत अच्छे से समझना ये है हमारी भारतिये नंबर सिस्टम जिसे बोलते हैं इंडियन नंबर सिस्टम और इंटरनेशनल में क्या होता है क्या उसमें कोई चार चांद लग जाते हैं क्या ऐसा कोई बात नहीं है बस थोड़ा सा अंतर हो जाता है उसमें देखो उसमें समझना उसमें इसे कुछ ऐसे गिनते हैं कैसे गिनते हैं यहां समझना इकाई को हम में once क्या बोलते हैं once कि इसको बोलते हैं 10 कि फिर इसको क्या बोलेंगे once 10 उसके बाद इसको बोलेंगे hundred क्या बोलेंगे hundred समझते जाओ once 10 hundred फिर यह thousand वही रहेगा भी कोई बदलाव नहीं बिसेश हजार को thousand बोलते है भी thousand ठीक फिर thousand के बाद यह 10,000 था ना तो यह क्या होगा 10,000 इसमें कोई अंतर नहीं है भी कि टेन थाओजेंड अंतर यहां से सुरू होता है इसमें लाक होता है न इसमें लाक नहीं बोलोगे ना बिलकुल लाक नहीं बोलोगे इसमें हो जायेगा 100,000 क्या हो जायेगा 100,000 यहीं अंतर यहां सुरू होता है 100,000 अंतर समझ में है न वन्स टेन्स हंड्रेड थाओजेंड यहां तक तो सेम था क्योंकि एकाई को वन से बोलते हैं दहाई को टैन से बोलते हैं सैकड़ा को 100 बोलते हैं दस हजार को 1000 बोलते हैं इंगलीज में यह केवल हिंदी इंगलीज का ट्रैंसलेशन था बसे हां तक लेकिन यहां से बदल गया लाक बोलते हैं इसे लेकिन इंगलीज में इसे अगर इंटरनेशनल में जाएंगे तो 100,000 हो जाएगा फिर क्या होता ये साथिकों ये 10 एक लाग तक हो गया अब जब 100,000 भी जाता है तो ये 10 लाग की जगा पर आता है मिलियन एक नया वर्ड आता है मिलियन सुन करके आपको ऐसा लगता है मिलियन मतलब बहुत जादा मतलब जितनी कलपना भी ना किया जा सके जैसे किसी के बारे में सुन लीजिए कि उनके पास मिलियन रुपया है मिलियन कमाई होती है तो आपको काफी देर सोचना पड़ेगा कि मिलियन मतलब अनुकूत होगा कोई था नहीं होगी लेकिन million का मतलब मात 10 लाक होता है बस million का मतलब 10 लाक उससे जादा नहीं समझ गए ना आगे million के बाद ये क्या होगा अब ये जो एक करोण है ना एक करोण को क्या बोलेंगे million के बाद 10 million क्या होगा 10 million is यानि अगर किसी के पास एक करोन्ट रूपया है मतलब उसके पास 10 MILLION रूपया है बस रीज़ना के समझ गये ना एक करोन मतलब 10 मिलियन उस्साधा नहीं एक करोन मतलब 10 मिलियन अट थो आपने देखा होगा हमारे यहां जो नए जनाय आती है उसमें 400 सो करोन रूपए लगा जाते हैं ना चार सो करोन रूपए लगा जाते हैं और दिखा जाता है कि माननी परधान मंत्री जी ने चार सो करोन रूपए की योजना का सिला नयास किया और बहुत कुछ करोन मतलब 10 million तो 400 करोन मतलब कितना million 40 million होगा ऐसे कुछ तो होगा ना भाग दे के देखना बताना कितना होगा ठीक ना लेकिन हमारे यहां ऐसा नहीं निकलता अब पूराना देखियो 100 million 100 million के बाद होता है billion ठीक ना 100 million इसके आगे हम आपको बताएंगे तब आप खुब सारा इस वीडियो को सेयर करोगे और कमेंट करोगे कि बताइए तब हम बताएंगे कि 10 million के आगे क्या होता कहानी यह करोन के आगे क्या होता है इससे बड़ी भी करके तब बताएंगे अब दोनों में अंतर समझ लो यहां से पढ़ना नहीं घोल के पी जाना कभी भूले ना जिससे हजम कर लेना आपको बस ठीक ना मतलब हजम आपको करना है वागी तो हम पढ़ाई दे रहें ध्यान दीजिए अगर कोई संख्या है यहां तो हमने नौ कि संख्या का हिसाब बताया है नौ अंक की न अब इसी के ऊपर हम नंबर रख रख के आपको सिखाएंगे जैसे मान लो मैंने लिख दिया इसके ऊपर नौ मोच बाताव इसे इंडियन और इंट्र नंबर सिश्टम में क्या लिखो गहे बाई इंडियन में देशी बात सम वहाइं नौसो बाता न लिखा ए इंट्रनेश्नाल में क्या क्या कोई इसमें कुछ भीश तोड़ी होगा यह ँडर मतलब 900 अंड्रेट मिंस कितना 900 और फिर यह दोनों ले लो तो फिर 72 लिखा इंग्लिस में 72 बोल देंगे बस बागी कुछ नहीं ठीक ना लेकिन एक बात आउर समझो अगर यहां पर आठ हो गया आप क्या होगा यानि यह 1000 की जगह पे आ गया तो सिंपल सी बात है 5000 की जगह पे 8 ORD8,00 है ना ध्यान से देखो 1,000 है ना इसके उपर जाओगे तो क्या 8 8,007 फिर क्या है इदर यह सएक ड़ा वाला था हरे 100 की जगा पे 9 है तो 8,972 को 72 बोल दो यहां तक तो कुछ महावल नहीं जना ही पड़ता है हिंदी में बोलना है बोल दो की 8,930 लेकिन अगर यह एक गिंती अगर बढ़ जाए अब 6,8,9,72 होगे आप क्या बढ़ेंगे दिरे दिरे बढ़ता जा रहा है अब देको हिंदी भा देको यह 10,000 तक पहुँच गया ना 10,000 मतलब यह दोनों मिला के तो बोलोगे जो भी बोलोगे अकेले बिल्कुल नहीं रहता यह इन दोनों की जोड़ी बन जाती दस पे आने के बाद फिर यह अकेले रही नहीं पाते पता नहीं क्या बिमारी है इन तो क्या बोलेंगे इस अमेरिका में तो क्या पढ़ेंगे अमेरिका में इसको क्या पढ़ेंगे चाइना में देखो 10,000 है ना तो इसमें कोई बिसेश बदलाव नहीं होगा वहां पर भी वो लोग भी ऐसे बोल देंगे सिंपल सी बात है 10,000 मतलब यह 68,972 68,972 लेकिन बदलाव की दुनिया तो अ यहां से यहां से अगर यहां पर वन हो गया चलो अब यह पूरी गिंती हो गई अब क्या पढ़ेंगे इसको मिला कि पूरा ध्यान से देखो आप समझना आप विसेश अंतर यहीं से समझ में आएगा वो क्या है देखो ध्यान देना साथियों यहां से कामा और लगने में भ लाग के उपर आया ना तो एक है तो एक लाग हो गया यानि इसको इंडियन नंबर सिस्टम में क्या पढ़ेंगे एक लाख काम खतम और फिर एक को मून दो तो क्या बचा छिपा दो इसको तो वही बचा 68000 मतला बादसाट 2972 लेकिन इंटरनेशनल में चेंजिंग हो जाता है क क्यों क्यों कि यह 100,000 हो जाता है ना 100,000 हंड्रेड आपके दिमाग में आते ही आपके माइंड में आता होगा कि हंड्रेड में तीन डिजिट होते हैं बोलो होते हैं कि नहीं हंड्रेड में तीन डिजिट होते हैं यह तीन डिजिट है ना गिन लो एक दो तीन है ना तो हंड एक लिए तो ऐसे अगर तो दो लोग से भी काम ने चलता है तिरपल हो जाते हैं मतलब यह तीनों मिला के इनको बोलते हैं क्या बोलते हैं तीनों को मिला के क्या पढ़ेंगे इंतने इसको पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे अचा बता हो इतना इतना ही पढ़ना हो तो पढ़ोगे ये 168,000 वर्ड लास्ट में लगा लेना ठीक ना 100 नहीं लगा होगे 100 की जगा पर तो यह हो गया 168 इसे ऐसे लिखेंगे 168,972 ठीक ना क्या लिखोगे यहां पर लिख लो जल्दी से कन्क्यूज हो रहा होगा ना इसे लिखोगे 168,000 फिर आगे लिखना जगा नहीं तो मैं नीचे लिख रहा हूँ 972 ठीक ना तो यह तरीका हो गया इंटरनेशनल और इंडियन में लेकिन इसे अभी इतना से ही नहीं समझा जा सकता अभी और आगे भी देखना और पूरा कलास देखना भागना मत बिल्कुल भी ठीक ना चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं देखिए इतनी तो बात थी जो आप आसानी से समझ गए अब थोड़ा सा अगर हम आगे और भी बढ़ें तो क्या होता है वो भी देखना आगे समझना यह थावजेंट था थावजेंट आज कुछ ज्यादा है अच्छे से समझ रहे हो आप लोग अगर आप डेमो देख रहे हैं तो पीव्यारे स्टेडी आप करें और वाटसब नंबर पर संपर करके आप भी कलास जॉइन करें जिससे आपको भी ऐसे कलासे मिल सकें ठीक ना मिश्टर जो लोग कुछ डेमो देख रहे होंगे वो ध्यान दें नहीं तो हर दिन नहीं मिलेगी ऐसे 10 लाख अब देखो अगर ये गिनती चैंक опас थी तब तो आप समझें गए देखो छैंग की थी एक marble की यहां पे मायलो को यह और किन अगई दूसरी चलो अब अगर यह साथ अग की घिनती हो गई जो मैं लिखा हो इसको यहां देना यह तो इसको क्या पढ़ेंगे यह जो मैंने घेरा है इंडियन और इंटर्डेशनल दोनों नंबर सिस्टम में बताओ क्या पढ़ेंगे सोच के बताओ देखो यार यह 10,00,00 तक आ रही ना इसके उपर तक आई है ना मतलब 10,00,00 दस का नाम आते ही मैंने आपको बताया था कि यह डबल हो जाते हैं अकेले ने रह पाते हैं तो 10,00,00 का मतलब यह दोनों मिल जाएंगे एक में और फिर बोलेंगे आफ लाक यानि कीफ लाक और फिर यह क्या बचा है इसको तो आप पीछे पड़ी लिए हो इतना यहां तक 68,932 है ना लेकिन यहां पर सबसे बड़ा बदला होता है इंटरनेशनल में क्योंकि इंटरनेशनल में 10,00,00 होता ही नहीं है यहां पर तो मिलियन पहुंच जाता है तो इसकी जगा पर इसकी सिधाई ना पर जो गिंती होगी वो मिलियन में जाएगी और क्या बोलेंगे हम हम बोलेंगे 2,000,000 क्या बोलेंगे 2,000,000 फिर और आगे क्या वही जो भी आप पीछे देखे हो 2,000,000 168,000 172,000 बात समझ गये ना क्या पढ़ेंगे इसको इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में 2,000,000,000 168,000 972 ये तब होगा जब गिंती साथ अंक की हो कितने की हो साथ अंक की हो लेकिन अगर ये आउर थोड़ा बढ़ जाए तो क्या होगा वो भी देखना अगर ये साथ अंक की होती गिंती तब ऐसे बढ़ते इसको लेकिन चलो इसको हम थोड़ा आउर बढ़ा लेत आप देखना क्या होता है अगर ये गिंती आठंक की हो गई खुदा नखासता चलो इतना हो गया आप क्या बढ़ेंगे इसे इंडियन नंबर सिस्टम में देखो करोन तक आ गया ये करोन तक आ गया गर आप न तो करोन की जगा पे साथ है तो आप बोलोगे साथ करोन और दफ से गया हो इतना तो जन्बे कर रहे हो लेकिन में इंट्रनेशनाल नंबर सिस्टम में क्या इंट्रनेशनल में देखो आप टैन मिलियन की जगा पे आ गया तक रहतं है पुराना किस्सा 168,972 क्या बोलेंगे 72 मिलियन और हां कामा वाली बात है मिश्टर आपकी बुक में दिया है न तो कामा कैसे लगाओगे जो आप बोल रहे हो एक कामा लगा दो 72 मिलियन मतले यहां कामा हो जाएगा 168,000 यहां कामा हो जाएगा फिर 972 उसमें कोई कामा नहीं होगा ऐसे यह इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में क्या है इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में इस तरह का कामा लगेगा इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में ध्यान दो ठीक ना कहां कहां लगेगा कामा इंटरनेशनल कि किस की बाद लगेगा 6060 के बाद लगेगा 902 तरह से हो यह इंडियन में हो गया दोनों में अंतर समझ गए ना कभी न भूलोगे लाइफ में अगर समझ लो एक बार अच्छे तो हाँ बिलकुल मैं सही बोल रहा हूं आप ध्यान से एक बार देख दो लो इमांदारी से इमा ना चलने फिर इसके आगी हम आपको अगली क्लास में दिखाएंगे द्यान से देखना और कामा अगरा ऐसे लगा लेना ठीक ना कामा लगाना सीख गये ना मिश्टर पावन जी की नहीं सीखे नहीं सीखे और मैं बता देता हूं थोड़ा सा देखे मिश्टर आप अपनी कि अब ही मैने पूरी कहानी बता दिया है इकाई दहाई सैकडई हजार दफ हजार लाक Oxford लाख करोण करोण लॉर्य त मतलब एक गंति ना अकर दस करोण बोलताया दफ लॉन तो दूग धिन्ति अब मिलाते करोण बोलता है ना तो आप एक गंती पर कामा लगाय कि चार के बार कामा रहेगा कहा रहेगा चार के बाद कामा इसके बाद आप चार पे कामा लग गया अब इसकी बात खतम हो गई अब आप देखोगे जो बचे हैं उन में ठीक है 24 तक गिनोगे फिर से मैंने कहा था जहां दस बात आएगी वहां दो गिन्ती मिलके बोलेंगे क्योंकि दस के बाद अकेले नहीं हो पाता है काम दो लोग मिलते हैं इसमें तो क्या होगा दफ लाक मतलब यह दोनों गिन्ती मिलागे आप कामा लगा होगे 24 ठीक ना अब यह होगे दफ लाक 24 अब इन देने में हिसाब करो एकाई दहाई सैकड़ा हजार दफ हजार देखो फिर दफ आया जहां दस आएगा महां दो गिन्ती मिला होगी मतलब यह हो गया उन्नीस हजार ठीक अब बाकी जो लाइफ्ट में बच रहने दो कुछ मत करो यह हो गया कामा लगाने का तरीका समझ गये ठीक ना अगले में भी ऐसे समझ लो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दफ हजार लाक दफ लाक करोण करोणा आरा सिंगल ना मतलब अकेला है अगर 10 करोण आता तो डबल होते 10 करोण अगर इस पर होता तो हम 46 के बात कामा लगाते लेकिन करोण हो रहा है तो चार के बात अब आप चार तक गिनेंगे काई दहाई सेकड़ा हजार दफ हजार फिर दस आ रहा है दस मतलब दो गिंतिप कामा यह एक तालिफ हजार फिर 156 यह होगे भारतिये नंबर सिस्टम कुछ्चन नंबर चौथा है मिस्टर इन्होंने पूछा हुआ था इनका एक अभ्यास्त में खतम कर देता हूँ चौथा नंबर में पूछा था कि आई अंतर राष्ट्रिय संख्या पर लाली के अधार पर अलब विराम लगाई यह मिस्टर आप अपना पहला सवाल देखिए का नंबर जो है आपका ध्यान दीजिए लिखा है 12463 और 218 इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में क यहीं तो होता ना 100,000 छेंग हो गया फिर फिर क्या होगा भाई फिर सिंगे लोंस टेंस 100,000 10,000 100,000 फिर उसके बाद शुरू हो जाता है आपको क्या मिलियन है ना मिलियन फिर 10,000,000 ऐसे तो गिंते हैं ना नहीं देखा तो पिछली कलास देख लो 10,000,000 जहां 10 आया मैंने बताया वहां 2 गिंती हुई तुरां 10 के बाद 2 यानि कि ये कामा जो लगेगा 10 मिलियन अगर हो रहा है तो ये 12 के शंक्या परलाली पर आप तीन-तीन अंग पर कामा लगा होगे बस इसे आप ऐसे भी समझ सकतो यार कि पीछे साइड से आप तीन-तीन अंग पर कामा लगा दोगे कितने पे पीछे साइड से आप तीन-तीन अंग पर कामा लगा दोगे इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में लेक कि नाइन एट है कि सेबन थ्री फॉर हां यहीं ना एट टू अन्टू इसको भी गिन लो पीछे से तो आप पहले तीन तीनंग पे कामा लगा लो यह तीन तीनंग पे कामा हो गया इतना ठीक है इतना आप कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं इंटरनेशनल में पीछे से तीन तीनंग पे कामा लगा लो कोई दिक्कत नहीं हमेशा होगा चलो कि भी लेते हैं यहां कि लिएंटाहक उतना बीलियेंग का फिर कैना सकते मारे तेन मीलियेंग के बाद क्या हो जाएँगा हम फीट्रे през conduit अप लेकिन यहां पर एक ज्याला देना कि यह थ Boss अगजा अधम यूलियन हो जाएगा जाब कि से लिए तक लो ल्कूम सेटेंस अन्ड़ेडठ थाओजन 10,000 100,000,000,000 10,000,000 100,000,000 100,000,000 100,000,000 100,000,000 100,000,000 तो यहां पर कामा रहेगा यह जहां लगाए ठीक है बस इसमें कोई अंतर नहीं है नो अगर नो है तो तेन इन पर कामा हो जाएगा नो 287,348,212 बढ़ेंगे इंग्रिस में क्या बोलेंगे 987,348,212 यह होता है पूरा सिस्टम आप समझ गये होंगे तो इन्हीं क्लास बातों के साथ आज की कलास ही तक जैहिन मिलेंगे फिर अगली कलास में अगर आप ने अभी तक पीवियर इस्टडी का एप इंस्टाल नहीं क कमपलीट कोर्स मिलेगा जिसके लिए आपको भी कलासे जॉइन करनी होंगी ठीक ना आप जॉइन कर लीजिए और पूरा देखिए कई सी भी देखिए कभी भी देखिए घर बैठे देखिए ठीक ना तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट कलास में सुक्रिया